Good afternoon to all of you, welcome to wifistudy channel. आप सभी का स्वागत है। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। जितने भी स्टूडेंट्स हैं जल्दी से आ जाइए, आप लोग की क्लास यहाँ पर चलती है मंडे टू फ्राइडे, ठीक है। तो सभी बच्चों को नमस्ते, सभी बच्चों को प्रणाम, very good afternoon, very good afternoon. चलिए आ गए हैं सभी, पंचू, रजनीश, सभी को नमस्ते, धनंजय। और जिन भी स्टूडेंट्स को मेरी क्लास अच्छी लगती है वो सभी मुझे अनअकैडमी लर्निंग ऐप में भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए आपको क्या करना होगा, गूगल प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। इस टाइम पर मेरी क्लास रेलवे कैटेगरी में चल रही है और daily 1 PM and 9 PM regular मेरा free live session Unacademy learning app पे चलता है, तो आप लोगों को ज़रूर आना है। मेरा कोड है अमृता एस। तो अगर आप कोई भी कोर्स परचेज़ करते हैं या फिर आप कोई भी फ्री live session देखना चाहते हैं या फिर रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, इनरोलमेंट करना चाहते हैं, तो आप सभी इस कोड का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोर्स परचेज़ करते हैं या सब्सक्रिप्शन लेते हैं, पेड कोर्सेज़ में आप अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, तो आप सभी इस कोड का यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट हो जाएगा। इसके अलावा अभी एक स्पेशल फीचर आया है एप्लीकेशन में, आस्क ए डाउट फीचर। तो यहाँ पर आप डाउट एंड सॉल्यूशन देख रहे होगे, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको इमेज कैप्चर करना है, यानी कि जो कुछ भी आपको नहीं आ रहा है या आपको डाउट है आप उसकी फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद सेंड कर सकते हैं और मेंशन कर दीजिएगा कि किस सब्जेक्ट से रिलेटेड है, तो जो भी एजुकेटर वहाँ पर अवेलेबल होंगे वह आप लोग को इसका आंसर कर देंगे। इसके साथ एवरी संडे 12 पीएम आप लोगों के लिए एक बहुत ही शानदार कॉम्बेट चलता है, प्रतियोगिता चलती है। इस प्रतियोगिता में 50 मिनट में आपको 40 क्वेश्चन करने के लिए दिए जाते हैं। live session होता है, नॉर्मली एंड्रॉयड फ़ोन जो आप बेसिकली चलाते हो उससे आप इस टेस्ट को दे सकते हो। एनरोलमेंट करने के लिए आपको अमृता एस कोड का यूज़ करना होगा, जिससे फ्री आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और ये लाइव टेस्ट होता है, आपको 12 बजे से टेस्ट आपका यह शुरू होगा और हर संडे यह होता है। इसके साथ ही यहाँ पर हाँ फ्री में ही है। यहाँ पे एक बच्चा कह रहा है कि फ्री में दे दो मैम, तो बेटा ये फ्री में ही है, ठीक है, परेशान मत होइए, ये फ्री में ही है। पर दिक्कत ये है कि फ्री में होते हुए भी आप कोई भी फ्री live session नहीं करते हो, यहाँ तक कि आप यूट्यूब का भी क्लास रेगुलर नहीं करते हो, तो ये आप लोगों की गलती है।
अब नेक्स्ट जो पॉइंट है वो कि अगस्त में इस टाइम पर एसएससी के लिए बहुत ही शानदार बैचेस हैं और फीस काफ़ी कम है, तो आप लोग को ज़रूर करना है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि 11 अगस्त को 1 बजे आप लोगों के लिए ह्यूमन फिजियोलॉजी के ऊपर एक बहुत ही शानदार मैराथन क्लास आ रही है, जो कि बिल्कुल फ्री है, लेकिन कहाँ पर? अनअकैडमी लर्नर ऐप पे। तो आप लोग वहाँ पर आकर के इससे जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए तो क्लास को स्टार्ट करते हैं जल्दी से। यहाँ पर नमस्ते सभी को, नमस्ते सभी को प्रणाम, और क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो पहला क्वेश्चन है वह आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है और जल्दी से आप लोग इसका यहाँ पर आंसर करके बताएंगे कि कौन सा आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही होगा। बताइए फटाफट से आंसर करेंगे बच्चों, कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पर सही होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर एक स्टूडेंट ने पूछा है कि आपकी जो पीडीएफ है वह कहाँ पर मिलेगी। पीडीएफ मैं यहीं पर कह दे, यहीं पर ही लगवा देती हूँ, जो कमेंट बॉक्स होता है ना उसमें पिन करके। लेकिन अगर स्टूडेंट्स मांगते हैं तब, है ना, अगर स्टूडेंट्स नहीं मांग रहे हैं तो फिर मैं भी रहने देती हूँ। तो अगर आपको चाहिए तो मैं पिन करवा दूँगी पीडीएफ, ठीक है। चलो जल्दी से इसका आंसर करेंगे आप सभी स्टूडेंट्स, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही सही होना चाहिए, ठीक है जतिन। चलो जल्दी से आंसर करो कि निम्नलिखित में से कौन सा एक यहाँ पर प्रोटोजोआ है। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं। क्या बात है, सभी स्टूडेंट्स ऑलमोस्ट सही आंसर दे रहे हैं और आंसर क्या होना चाहिए यहाँ पर, ए आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाता है। कैसे? अगर आप ट्रिप्नोसोमा के बारे में बात करते हैं जो कि आगे जाकर के एक स्पेशल बीमारी करता है जिसको हम कहते हैं स्लीपिंग सिकनेस, स्लीपिंग सिकनेस की बीमारी है ना। और इसको आप निद्रा का रोग भी कहते हो कि भाई इसमें आपको हेडेक हो रहा है, हाथ पैरों में दर्द हो रहा है और दिन भर आपको ऐसा लगता है कि मुझे नींद आ रही है, मुझे सोना चाहिए। अब कुछ बच्चे कहेंगे कि मैम हमें तो ऐसा होता ही है, हमें तो ऐसा ही लगता है कि बस हम सोते रहें सोते रहें। तो बेटा ऐसा नहीं है। ये क्या होता है कि जब आपको स्पेशल कोई फ्लाई आके काट लेती है तब इसी तरह का डिजीज़ यहाँ पर होता है। अब नेक्स्ट आता है साइकन। साइकन क्या है? यह एक पोरीफेरा का सदस्य है। अब फेशियोला जो होते हैं और इसके साथ साथ जो नेरिस होते हैं वह वॉर्म के अंदर यहाँ पर गिने जाते हैं, ठीक है। Darbhanga student, ma'am group D का एग्ज़ाम कब होगा? सितंबर लास्ट का कहा गया है ग्रुप डी एग्ज़ाम के लिए, लेकिन अभी कोई भी एक प्रॉपर नोटिफिकेशन इन्होंने नहीं निकाला है। अभी एक फॉल्स न्यूज़ आ रही थी कि 27 अगस्त से पेपर होगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा, है ना। तो आप लोग आराम से तैयारी करिए अभी, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कि तेंदुए का वैज्ञानिक नाम क्या है? अगर हम यहाँ पर बात करते हैं लेपर्ड के बारे में, तो जो लेपर्ड्स होते हैं उनका जो साइंटिफिक नेम है वह क्या यहाँ पर होता है? चलो चलिए से इसका आंसर करेंगे फटाफट से। कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा? यहाँ पर बात होगी एक्वस अफ्रीकनस के बारे में, पैंथेरा टाइग्रिस के बारे में, या फिर पैंथेरा ओन्स के बारे में, या फिर पैंथेरा पार्डस के बारे में। चलिए चलिए इसका आंसर करना है फटाफट से। कौन सा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा? ठीक है निष्का, आंसर की अगर आप बात करते हैं, आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। तो फटाफट से आप लोग को यहाँ पर नोट करना है और जितने भी स्टूडेंट्स आए हुए हैं एक बार इस session को जल्दी से आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिए। टाइग्रेस नहीं बच्चे, अगर आप टाइग्रेस के बारे में बात करते हैं तो ये तो आपका क्या हो जाता है, टाइगर हो जाता है, ठीक है। अगर आप इसके बारे में बात कर रहे हैं तो यह आपका एक घोड़ा है जो कि अफ्रीका में पाया जाता है, है ना। तो ये ऐसे अलग अलग आपके हो जाएंगे यहाँ पर। अच्छा, एक बच्चे ने पूछा है यहाँ पर कि पैरडस, हाँ पैरडस ही ठीक आंसर है यहाँ पर बिल्कुल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं। एक प्रकार का प्रजनन जिसमें पौधे के शरीर का एक हिस्सा एक नए व्यक्ति के रूप में या एक नए जीव के रूप में विकसित होता है, उसको क्या यहाँ पर कहा जाता है? चलिए चलिए इसका आंसर आप लोग को करना है, ठीक है। यमराज, ओके, हिमांशु, आशीष, अभिषेक, रोहित, एहसास, सभी बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं। बताइए फटाफट से आंसर करना है। एहसान का आंसर भी ठीक है, एनके बहुत अच्छे, इमरान, संदीप। अब जल्दी से इसका आंसर आप करेंगे फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा? आंसर अगर आप देख रहे हो, आंसर क्या होना चाहिए? सी ऑप्शन, यानी कि वेजिटेटिव प्रोपगेशन। अब देखिए वेजिटेटिव प्रोपगेशन का मतलब होता है कि अगर कोई भी हमारे पास एक प्लांट है या कोई भी एक हमारे पास ट्री है, उसका कोई भी एक हिस्सा टूट के गिर गया है या फिर काट दिया गया है या फिर नेचुरली तरीके से भी हो रहा है कि वह एक टूट के गिर गया और फिर वह जैसे ही सॉइल यानी मिट्टी में पड़ा, वह थोड़ी देर बाद आपको दूसरा एक प्लांट बनता हुआ दिखाई दे रहा है और इसी को क्या कहा जाता है? वेजिटेटिव प्रोपगेशन कहा जाता है, ठीक है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए, जल्दी से फटाफट से इसको यहाँ पे नोट करना है। हाँ बिल्कुल ठाकुर विक्की, नाइन्थ क्लास के क्वेश्चंस आप कह रहे हो, नाइन्थ क्लास के क्वेश्चंस है, लेकिन बेटा नाइन्थ क्लास के अगर आप science के क्वेश्चंस पूरे भी बना पाए ना तो अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है, ठीक है। करिए आप पहले क्लास करिए। जिस वस्तु में कार्य करने की क्षमता होती है उसको क्या यहाँ पर कहा जाता है, यानी कि the object having the capacity to do work is said to the process. चलो बच्चों चलिए इसका आंसर आप लोग को यहाँ पर करके बताना है। गुरप्रीत, ये जो क्लास आप लोग की चल रही है ये ग्रुप डी के लिए, रेलवे एग्जाम्स के लिए चल रही है, लेकिन अगर आप एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो भी आप इस क्लास को कर सकते हो। और जल्दी से इसका आंसर आपको करके बताना है कौन सा आंसर सही होगा। क्या बात है, सभी बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं। और आंसर क्या हो जाएगा? एनर्जी, यानी कि ऊर्जा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। जैसे कि अभी एक स्टूडेंट ने कहा था कि मैम नाइन्थ क्लास का ये क्वेश्चन है। देखिए बेटा, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जितने भी क्वेश्चंस मैं आप लोग को यहाँ पे करवाती हूँ वो बेसिकली आपके एनसीईआरटी के से संबंधित होते हैं, ठीक है। और जब भी आप कोई भी वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं इंडिया के अंदर, चाहे आप वो पीसीएस या यूपीएससी कैटेगरी ही क्यों ना हो, कोई बड़ी बात नहीं कह रही हूँ, नॉर्मल बात है ये, हमेशा एनसीईआरटी को ही आप क्या मानेंगे कि वो भगवान है, ठीक है, और उसी से ही रिलेटेड आपके सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। तो अगर आपके पास टाइम है, आपको लगता है कि आपको एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए, तो आप सभी इलेवेंथ, ट्वेल्थ और टेंथ की एनसीईआरटी science की अगर पढ़ लेते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा, इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग है, यानी कि which of the following is an electromagnetic waves. देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं। बताइए फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, मुकेश, रुचि, राजेश, बहुत अच्छा, शुभम, बहुत बढ़िया। निम्नलिखित में से कौन सा एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, बताइए फटाफट से आंसर करेंगे। क्या बात है, इंफ्रारेड होगा मैम। अच्छा, एक बच्चा कह रहा है अल्ट्रासाउंड, नहीं अल्ट्रासाउंड नहीं होगा, इंफ्रारेड रेडिएशन ही यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, आंसर क्या होगा, ए आंसर, इंफ्रारेड रेज ही यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप लोग इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। रेडियो वेव्स होगा, माइक्रोवेव्स होगा, नहीं नहीं, इंफ्रारेड ही यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे यहाँ पर छिद्र मीटर, छिद्र मीटर मतलब कि ओरिफिक्स मीटर से नापा जाता है। चलो चलिए इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। नरेंद्र, जो 11 बजे वाली science हेवन में जो बायोलॉजी की क्लास होती है उसका टाइम मैंने चेंज कर दिया है और रात के 11 बजे से कर दिया है, क्योंकि अभी क्या है ना, बारिश हो रही है तो उस वजह से नेटवर्क का इशू मॉर्निंग टाइम पे बहुत ज़्यादा रहता है। ठीक है बच्चा, तो इस महीने आप लोगों को वह क्लास रात के 11 बजे ही करनी होगी। ठीक है, और अगर आपको लगता है कि नहीं सही टाइम नहीं है तो आप उसको सुबह उठ के पढ़ लेना, लेकिन यहाँ पे कुछ दिक्कत रहती है मॉर्निंग टाइम पे। अब जल्दी से इसका आंसर आप लोग करके बताएंगे कौन सा आंसर सही होगा। डिस्चार्ज, बहुत अच्छे, तो आंसर की अगर आप बात करें तो डिस्चार्ज यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप लोग को यहाँ पे नोट करना है। निस्सरण भी इसको कहा जाता है, बहुत अच्छे, आशीष का बहुत अच्छा आंसर है, बहुत बढ़िया। ठीक है लोकेश, साहिल, आंसर क्या हो जाएगा, डिस्चार्ज। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर मूव करते हैं कि पानी में अणुओं का जुड़ाव किसके बराबर होता है, यानी किसके कारण होता है। Association of the molecules in water is due to. चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर सही हो जाएगा। ठाकुर विक्की, ये जो क्लास होती है हमारी ये अलग स्टूडियो सेटअप करके दिया जाता है Unacademy की तरफ से, वहीं से ही क्लास आपकी प्रॉपर चलती है। मैम बी होगा, क्या हो गया भूषण, ए हो जाएगा, नहीं गोल्डी का आंसर अच्छा आया है अभी तक में।
निशिता बारह बजे ही लाइव आती हूँ मैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसका जो आंसर यहाँ पर होना चाहिए वो क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो association of the molecules in the water is due to, भाई सिंपल सी बात है, वाटर के अंदर जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है वही क्या यहाँ पर है, मॉलिक्यूल्स उसको जोड़ते हुए दिखाई देते हैं। जो भी वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इसी की वजह से ही जुड़ते हुए यहाँ पर दिखाई देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट की ओर मूव करते हैं। मैम आपके यूट्यूब में कितनी क्लासेस फ्री में है? मेरी चार क्लासेस डेली होती है, फ्री live session होता है, आप लोग फ्री में पढ़ सकते हो, परेशान मत हो, ठीक है। मैं आपको क्लास के एंड में अपना टाइम टेबल बता दूंगी, तो आपको जो भी सुटेबल टाइम लगेगा उसमें आप पढ़ लेना, ठीक। हाँ, थ्योरी क्लास भी होती है, सब कुछ बताऊंगी। अब नेक्स्ट है यहाँ पर मैच द फॉलोइंग. एक तरफ लिखा है डाइजेस्टिव इनपुट, एक तरफ लिखा है आउटपुट। अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपसे यह पूछा जा रहा है कि भाई प्रोटीन का जो, अगर आप प्रोटीन का डाइजेशन करते हैं तो क्या बने बनता हुआ आपको दिखाई देगा, या फिर कार्बोहाइड्रेट का अगर आप डाइजेशन करते हैं तो आपको क्या बनता हुआ दिखाई देगा, या फिर वसा या फैट का आप डाइजेशन करते हो तो क्या आपको यहाँ पर बनता हुआ दिखाई देता है। चलिए बच्चों, चलिए इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट जो है बेटा, प्लेलिस्ट बना हुआ है, अभी मैं आपको सारा सब कुछ बताऊंगी, ठीक है। क्लास में थोड़ा सा पढ़ा लेती हूँ अभी मैं आधे घंटे, उसके बाद सारा आपका जो भी प्रॉब्लम हो रहा है क्लास से रिलेटेड वो सारे मैं सॉल्व कर दूंगी, बस मुझे आधे घंटे का टाइम दो, ठीक है। अब देखिए, अगर आप यहाँ पर प्रोटीन के बारे में बात करते हैं तो प्रोटीन का जब डाइजेशन होता है तो प्रोटीन किस में चेंज हो जाता है, अमाइनो एसिड में चेंज हो जाता है। और आप सभी को मैंने बताया है कि भाई जो नाइट्रोजन होते हैं उन्हीं से मिलकर के अमाइनो एसिड बनता है, और फिर अमाइनो एसिड से ही मिलकर के क्या बनता है, प्रोटीन्स बनते हैं, राइट बच्चों, बताया हुआ है मैंने। अब कार्बोहाइड्रेट की अगर आप बात करते हो तो जो ये ग्लिसरॉल है, है ना, जो यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट की अगर आप बात कर रहे हो तो ग्लिसरॉल है, ये तो आपका क्या हो गया, फैट का एक प्रकार होता है, और कार्बोहाइड्रेट के लिए क्या हो गया फिर यहाँ पर ग्लूकोज हो गया। सबसे सिंपलर जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो ग्लूकोज ही होता है, और इसीलिए आंसर क्या होगा यहाँ पर, ए आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। बहुत अच्छे, चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और जल्दी से इसका आंसर आप करके बताएंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि पेप्सिन एंजाइम का स्राव यहाँ पर करती है। अब देखिए, अगर आप यहाँ पर ग्रंथियों के बारे में बात करें तो बच्चे बहुत परेशान होते हैं कि मैम ये ग्रंथि क्या होती है और यह किस तरीके से वर्क करती है। तो बाकी मैं आपको थ्योरी क्लास में पढ़ाया ही है, पर थोड़ा सा समझा देती हूँ कि जो ग्रंथियाँ होंगी या फिर अगर आप ग्लैंड्स के बारे में बात करते हो तो यह स्पेशल तरह के टिश्यूज़ होती है। कुछ मुख्य ऊतक यह होते हैं जो या तो डिफरेंट तरह के एंजाइम्स निकालते हैं या फिर डिफरेंट तरह के जूसेस जिसको आप क्या कह सकते हो, रस निकालते हैं, या फिर डिफरेंट तरह के यह हार्मोन्स निकालते हैं, ठीक है, या फिर यह डिफरेंट तरह का आप देख सकते हो मिल्क निकालते हैं, या फिर यह डिफरेंट तरह का जैसे आप स्वेट की अगर आप बात करते हो, पसीना वगैरह, है ना, तो वो सब चीज़ें निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हार्मोन के बारे में बात हो रही है, तो जो भी हार्मोन निकालेगा उसको हम कहते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स, है ना। और हिंदी में अगर हम बात कर रहे हैं तो उसको क्या कहा जा रहा है, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, ठीक है। लेकिन अगर आप देख रहे हो कि एंजाइम निकाल रहा है, जूस निकाल रहा है, मिल्क निकाल रहा है, स्वेट निकाल रहा है, तो बाकी जो निकाल रहा है उसको क्या कहा जाता है, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स कहा जाता है, यानी कि बाह्य स्रावी, बाह्य स्रावी ग्रंथि उसको यहाँ पर कहा जा रहा है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और होता है कि अगर दोनों निकाल रहा है, हार्मोन भी निकाल रहा है, एंजाइम्स भी निकाल रहा है, तो उसको मिक्स्ड ग्लैंड हम कहते हैं, जैसे कि पैंक्रियास, ठीक है। अब चलो यहाँ पे जल्दी से इसका आंसर आप लोग करके बताओगे कि जो आपका पेप्सिन होता है वह निकालने का काम यहाँ पर कौन करता है। तो यहाँ पे भूषण कह रहे हैं सी होगा मैम। अच्छा ठीक है, बाकी बच्चे आंसर करेंगे फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर सही होना चाहिए। बच्चे आंसर की अगर आप बात करो तो गैस्ट्रिक ग्लैंड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या? गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। गैस्ट्रिक ग्लैंड्स मतलब कि जो भी आपका स्टमक होता है, जो भी आपका स्टमक होता है यानी आमाशय होता है, और मैंने आप लोग को रेगुलर क्लास में जो बच्चे आते हैं उनको पता होगा इसके लिए क्या वर्ड बताया था मैंने, गैस्ट्रिक, है ना। तो मैं हमेशा ये वाली बात कहती हूँ कि जब भी ये कहा जाता है गैस्ट्रिक प्रॉब्लम तो सभी बच्चों को लगता है कि ओहो गैस बन गई क्या। नहीं, गैस्ट्रिक मतलब होता है आमाशय, ठीक है। और इस आमाशय यानी स्टमक के अंदर की तरफ की जो लाइनिंग होती है उसमें छोटे छोटी सी बहुत सारी क्या पाई जाती है, ग्लैंड्स पाई जाती है, और उन ग्लैंड्स को क्या कहा जाता है, गैस्ट्रिक ग्लैंड कहा जाता है, गैस्ट्रिक ग्रंथियाँ, या फिर आपने हिंदी में पढ़ा होगा जठर ग्रंथि इसको यहाँ पर कहा जाता है। और अगर आप गैस्ट्रिक ग्लैंड के बारे में बात कर रहे हो तो गैस्ट्रिक ग्लैंड से क्या निकलता है, यहाँ पर गैस्ट्रिक जूसेस निकलते हैं। क्या निकलते हैं, गैस्ट्रिक जूसेस निकलते हैं, जिसको क्या कहा जाएगा हिंदी में, जठर रस निकलता है। और इसी का ही जो एक एग्जाम्पल है वह कौन सा है, पेप्सिन। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, रेनिन। तीसरा एग्जाम्पल क्या है, एच सी एल, है ना, पढ़ाया हुआ है सारा, ठीक है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। साहिल कह रहे हैं मैम क्या इसको आ, इसके लिए कोई बुक है क्या? हाँ बुक है, अगर आप एन सी ई आर टी पढ़ते हो, नहीं तो आप मेरी थ्योरी क्लास में आ सकते हो। और उसके लिए एक अलग चैनल है जो कि अनअकेडमी का ही चैनल है, जिसका नाम है science हेवन यूट्यूब चैनल, है ना। और यहीं पर ही मेरी सारी थ्योरी क्लास चलती है, तो आप यहाँ से मुझसे पढ़ सकते हो।
गैस बन गया। अच्छा चलिए ठीक। नेहा, वाईफाई में मेरी क्लास बारह बजे से ही होती है, बाकी दूसरे जो science सेवन है उसका भी मैं आपको टाइम टेबल बता दूंगी। चलो अब जल्दी से इसका आंसर आप करके बताएंगे कि बहुलीकरण एक प्रकार की अभिक्रिया है जिसमें, काफ़ी अच्छा आंसर है, बताइए। ठीक है, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अगर आप पॉलीमराइजेशन के बारे में बात करते हैं तो जो पॉलीमराइजेशन है वह किस प्रकार की प्रक्रिया है। यहाँ नीचे नहीं दिख रहा होगा तो मैं आपको नॉर्मल, ऋषिकांत बहुत अच्छे हैं, बढ़िया, थैंक यू. ठीक है, तो अगर आप देखें पॉलीमराइजेशन की अगर आप बात कर रहे हैं तो पॉलीमराइजेशन मतलब होता है दो या दो से अधिक मोनोमर्स एक साथ मिलकर के जब एक बहुलक से जुड़ते हैं तो उसी को क्या कहा जाता है, पॉलीमराइजेशन यहाँ पर कहा जाता है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। अब देखिए सिंपल सा मतलब है मोनोमर, मोनोमर मतलब कि हमारे पास एक कोई भी बीट है, एक कोई भी प्रॉपर मोती है। ठीक है, अब मैंने क्या किया, उस मोतियों की एक माला बना दी। ठीक है, तो एक था तो एक के लिए क्या वर्ड यूज किया जाता है, मोनो। बहुत सारे हैं उसके लिए क्या वर्ड यूज किया जाता है, पॉली। तो मोनोमर से जब क्या बन रहा है, पॉलीमर, यानी एक से बहुत सारे वो एक लाइन से जुड़ते चले जा रहे हैं, तो उस प्रोसेस को क्या कहा जा रहा है, पॉलीमराइजेशन कहा जा रहा है। बस सिंपल है। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि समतल दर्पण में हमेशा आभासी प्रतिबिंब बनता है। चलो जल्दी से आंसर कर लो यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा बताइए फटाफट से, जल्दी से आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। हमारे पास एक प्लेन मिरर है, ठीक है, और उसमें जो वर्चुअल इमेज बनेगी वो हमेशा कहाँ पर बनती हुई आपको दिखाई देती है, behind the mirror, behind the object, at infinite distance from the mirror, in between the object and the mirror. चलिए जल्दी से आंसर करेंगे फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। वेरी गुड हिमांशु, बहुत अच्छे। और आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करो तो आंसर क्या होगा, ठीक है, बहुत अच्छा विशाल, वेरी गुड। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, बिहाइंड द मिरर. तो फटाफट से आप नोट करेंगे, आईने के पीछे आपको यह बनता हुआ दिखाई देता है। ठीक है, तो फटाफट से नोट करना है, आंसर क्या हो जाएगा, ए आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। दिलखुश, आज से सारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी आपकी science सेवन पे। ओके, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट है, गर्मी के मौसम में घर की ऊपरी और बाहरी सतह को सफ़ेद रंग से रंगा जाता है, ऐसा क्यों? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा बताइए। बहुत ही सिंपल सा है, है ना। गर्मी के टाइम पे आप कॉटन के कपड़े, सिंपल कपड़े और लाइट कलर के कपड़े पसंद करना पसंद करते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से गर्मियों के टाइम पे घर के ऊपरी और बाहरी सतह पर किसका पेंट किया जाता है, वाइट कलर का पेंट यहाँ पर किया जाता है, ऐसा क्यों? चलो जल्दी से आंसर करो फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत अच्छा, ठीक है दिलखुश, मैं बात कर लूँगी, परेशान मत होइए। Happy birthday Shankar, God bless you, happy birthday. चलिए जल्दी से आंसर करेंगे। बहुत अच्छा आंसर की अगर आप बात कर रहे हैं ए आंसर, तो a white surface reacts more heat energy and absorb less heat energy. तो इसीलिए आंसर क्या होगा, ए आंसर, कि एक सफ़ेद सतह अधिक गर्मी ऊर्जा को दर्शाती है और कम ऊर्जा को यह अवशोषित यहाँ पर करती है, और इसी वजह से जो गर्मी होगी वह काफ़ी कम आप लोगों को लगेगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा शरीर में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रण करने के लिए जिम्मेदार है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होना चाहिए। अगर आपकी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ता चला जा रहा है तो आगे जाकर को जाकर के आपको जो कार्डिक अरेस्ट, कार्डिक पेन है ना, मतलब हृदय संबंधी जो रोग होते हैं और आपकी जो आर्टरीज होती हैं उनमें अंदर की तरफ ये जम जाते हैं, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ हो जाता है। तो ये सारी चीज़ों को नॉर्मल करने के लिए आप अपने खाने में या आप अपनी ग्रीन टी में या फिर आप काढ़े की तरह किसका उपयोग यहाँ पर करेंगे? तुलसी का यूज़ करेंगे या फिर जिंजर का यूज़ करेंगे या फिर यहाँ पर मेथी दाना जिसको आप फेनुग्रिक कहा कहते हो, या फिर कोरिएंडर यानी कि धनिया आप यहाँ पर यूज़ करेंगे। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करते हैं। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि अगर आप यहाँ पर बात करते हो मेथी के दाने के बारे में, तो मेथी का जो दाना होता है, है ना, वो क्या करता है, आपकी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल के लेवल को मेंटेन करता है। तो इसीलिए आप खाली पेट मेथी का दाना भी खा सकते हैं, पर ऐसे नहीं, रात को सोक करना है, रात को उसको भिंगा देना है और सुबह आप उसको खा सकते हो, ठीक है, या फिर पी सकते हो। चलिए अब इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम होगा, अमोल, ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम होगा वो इस महीने तो नहीं होगा, सितंबर तक की बात हुई है, ठीक है। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको बता दूंगी। अनुष्का Amrita Sahu के नाम से मेरी प्रोफाइल आपको देखने के लिए मिलेगी Unacademy में, रेलवे कैटेगरी में मैं आपको मिल जाऊंगी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ग्रुप डी में बायो के कितने क्वेश्चन आते हैं मैम? डिपेंड करता है बच्चे, कभी कभी तो तेरह क्वेश्चंस भी आए हुए हैं, कभी कभी नाइन क्वेश्चंस आते हैं, इस तरीके से होता है। अब बताइए फटाफट से, निम्नलिखित में से किस जीवन प्रक्रिया में प्लास्टिड प्रमुख भूमिका निभाते हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। चलिए अब जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा।
निम्नलिखित किस जीवन प्रक्रिया में प्लास्टिड प्रमुख भूमिका निभाते हैं? फोटोसिंथेसिस, सर्कुलेशन, ट्रांसपीरेशन, रिस्पायरेशन। अब देखिए प्लास्टिड की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसको क्या कहा जा रहा है? कवक, ठीक है, प्लास्टिड। प्लास्टिड के तीन प्रकार होते हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट एंड ल्यूकोप्लास्ट। लेकिन जो सबसे ज़्यादा फेमस है वो है क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट की अगर आप बात कर रहे हो उसको क्या कहा जा रहा है? आ, हरित लवक। क्या? हरित लवक। हरित लवक में क्या पाया जाता है? क्लोरोफिल पाया जाता है। और जो क्लोरोफिल है, जिन्हों जिसको आप पर्ण हरित कह रहे हो, वो किस क्या काम कर रहा है कि जो भी सनलाइट आ रही है उसको एब्जॉर्ब कर रहा है और फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस यहाँ पर करने में हेल्प कर रहा है। तो इसीलिए आंसर क्या होगा? प्रकाश संश्लेषण यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लेंगे। Thank you Dilkhush. हाँ, पीडीएफ इसकी आप लोगों को मिल जाएगी। और जितने भी स्टूडेंट्स आए हुए हैं बेटा, आपको डेली क्लास में आना है, ठीक है। मंडे टू फ्राइडे डेली आपकी क्लास चलती है। अगर आप लोग डेली आओगे तो फिर मैं आप लोगों के लिए सैटरडे को भी क्लास या स्पेशल कुछ session अरेंज कर दूंगी यहाँ पर, ठीक है। अब नेक्स्ट, एक ग्रुप के लिए मैम, एक ग्रुप के लिए अरेंज के पेपर में, अमोल मुझे समझ नहीं आया, प्लीज़ एक बार फिर से रिपीट कर दीजिए। Thank you Sahil. अब हाँ, लवक होता है, ठीक है, लवक होता है। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। Thank you Najeeb. अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं कि the second permanent molar appears about the age of. चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही होगा। यहाँ पे कह रहा है कि दूसरा स्थायी दाढ़ की उम्र लगभग कितने वर्ष में आपको दिखाई देती है। चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर, ठीक है। हिमांशु मैं करा दूंगी, सैटरडे को करवा दूंगी, ठीक है। अब बताइए, अब देखिए हमारे जो दांत होते हैं, पहला जो होता है वो होता है इंसीसर। क्या होता है? इंसीसर, ठीक है। दूसरा क्या होता है यहाँ पर? केनायन। फिर क्या होता है? प्री मोलर। और सबसे लास्ट में क्या होता है? मोलर। हिंदी में अगर हम बात करें तो इसको क्या कहा जाता है? कृंतक। फिर आ जाता है रदनक, फिर आ जाता है यहाँ पर अग्र चवर्णक, और then उसके बाद आपका आ जाता है यहाँ पर चवर्णक, है ना। इस तरीके से चार आपके दांत होते हैं। अब आपको एक बात मैं बता दूं कि जब हम छोटे होते हैं तो जो हमारा मिल्क टीथ होता है, दूध वाले जो दांत होते हैं, उनकी संख्या कितनी होती है आपके एग्जाम में पूछा जाता है, आपको बताना है बीस होती है। और अगर आपसे पूछा जाता है कि जो परमानेंट टीथ होते हैं, परमानेंट जो आ, मतलब एक तरह से कह सकते हो कि स्थायी जो दांत होते हैं, परमानेंट जो टीथ होते हैं, वह कितने होते हैं? थर्टी टू होते हैं। तो ये तो आपको सबको पता है, पर बीस आपका सबसे ज़्यादा यहाँ पर पूछा जाता है। दूसरी बात आपको यह ध्यान में रखना है, इसका जो फॉर्मूला आपका पूछा जाता है, है ना, फॉर्मूला की अगर आप बात कर रहे हो तो यहाँ पे लिखो टू वन ज़ीरो टू।
टू वन ज़ीरो टू, और जो बड़ों के अंदर फॉर्मूला होगा two one two three two one two three. तो सभी बच्चे इसको एक बार नोट कर लेंगे, ठीक है। इसको मैं पढ़ाऊंगी टीथ अलग से आप लोगों को एक दिन, मतलब थ्योरी में जो पढ़ाती हूँ उसमें पढ़ा पढ़ाया भी है और और भी पढ़ा दूंगी। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब हम मिल्क टीथ के बारे में बात करते हैं या हम जब छोटे बच्चे होते हैं, लगभग बारह या चौदह साल तक के जब हम बच्चे होते हैं, तो हमारे अंदर मिल्क टीथ पाया जाता है। और मिल्क टीथ में आपको यह ध्यान रखना है कि हमारे पास प्री मोलर नहीं होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब हम छोटे होते हैं तो ऐसा कौन सा दांत होता है जो हमारी बॉडी में नहीं पाया जाता है, तो आंसर प्री मोलर यानी कि जो अग्रचर्वणक है वह हमारे अंदर नहीं पाया जाता है। या पूछा जाएगा कि आपकी पूरी लाइफ साइकिल में ऐसा कौन सा दांत है जो सिर्फ एक बार उगता है, तो आंसर करना कि प्री मोलर ही एक ऐसा दांत है जो हमारे पूरे लाइफ साइकिल में सिर्फ एक बार उगता है, है ना। जब हमारे परमानेंट टीथ बनते हैं तो यह उग जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप बात कर रहे हो कि हम बचपने की बात करें तो यह नहीं होता है, तो इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा सा मेंशन कर दिया है। रवि, मेरी जो क्लास होती है वो बारह बजे से स्टार्ट होती है यहाँ पर। चलिए, तो यहाँ पे अगर आप बात करें, बाकी तो यहाँ पे अगर आप दाढ़ के बारे में बात कर रहे हो तो जो दाढ़ है वो किसका एक प्रकार है, मोलर टीथ का। तो वह मिल्क टीथ में के टाइम पर भी होगा और जब हम परमानेंट टीथ के बारे में बात कर रहे हैं तो भी वो होगा। और जब हमारी एज लगभग बारह साल की हो जाती है तब दूसरे नंबर का स्थायी दाढ़ मतलब द सेकंड परमानेंट मोलर हमारे जबड़े में दिखाई देना शुरू होता है। तो इसीलिए आंसर क्या करेंगे आप सभी यहाँ पर बारह साल यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। नमस्ते राहुल, सभी बच्चों को नमस्ते। यहाँ पर आ, मैम मंडे टू फ्राइडे आपका क्लास टाइम कितना रहता है? यही है बारह बजे से, ठीक है। बारह बजे से मैं आप लोगों को यहीं पर मिलूंगी। इसके अलावा एक और चैनल है science सेवन, उसका भी मैं आप लोगों को अभी थोड़ी देर में टाइम टेबल बता दूंगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, the the जो आपका नेत्र गोलक की पूर्वकाल गुहा की सामग्री क्या है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करना है। The content of the anterior cavity of the eye ball is. चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही होगा। नमस्ते उदल, नमस्ते। बताइए बच्चों जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो जब भी आप अपने आँख के बारे में बात करते हो, है ना, अपने आप आँख के बारे में बात कर रहे हो, तो ये जो पूरा आपको गोल सा दिखाई देता है ना, आँख गोल बॉल सा जो कि फिट है यहाँ पर, ठीक, तो ये इसको क्या कहते हैं, आई बॉल, ठीक। तो आई बॉल का जो आगे वाला हिस्सा होता है, यानी कि इतना जो हिस्से की अगर आप बात कर रहे हैं तो उसको क्या कहा जाएगा, एंटीरियर कैविटी यहाँ पर कहा जाएगा। आगे का जो हिस्सा यहाँ पर आपके आंखों का है उसमें कैविटी जो जगह है उसमें क्या भरा हुआ होता है, यही क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। और इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए यहाँ पर, ए आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाना चाहिए। अब ये लिख दिया है कांच का हास्य, लेकिन मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, इसको कई बार काचाभ, काचाभ द्रव्य भी कहा जाता है, कचाब द्रव्य भी कहा जाता है, ठीक है। लेकिन हिंदी मीडियम वाले बच्चों को मैं ध्यान में रखूंगी कि आप इस शब्द को ध्यान में रखेंगे, इस ये जो ज़्यादा यूज़ किया गया शब्द है। नमस्ते मोंटी, नमस्ते, ठीक है, क्लियर है बच्चों यहाँ तक? अच्छा, अब इसके बाद कुछ बच्चे बार बार पूछ रहे हैं कि मैम थ्योरी की क्लास कहाँ पर होती है। मैं आपको बता दूँ, एक और Unacademy का चैनल है जिसका नाम है science heaven YouTube channel. Science heaven YouTube channel पर रात के आठ बजे आप लोगों की इन्वायरमेंट की थ्योरी क्लास चलती है, ठीक है। उसके बाद रात के दस बजे आप लोगों का जीके जीएस का पूरा प्रैक्टिस session चलता है, all India free mock test चलता है। और रात के ग्यारह बजे ही आप लोगों के लिए बायोलॉजी की बायोलॉजी की क्लास चल रही है और वो भी पूरी थ्योरी क्लास चल रही है, अभी ही स्टार्ट हुई है, तो आप सभी बच्चे इसको कर सकते हैं। पहले मॉर्निंग में ग्यारह बजे करवाती थी, पर ना बारिश हो रही है ना आजकल, आपको पता ही है जुलाई अगस्त में बारिश कितनी हो रही है यहाँ पर, तो नेटवर्क का इशू रहता है। तो पहले सुबह ग्यारह बजे ये क्लास होती थी, लेकिन आज से यह क्लास रात के ग्यारह बजे होगी। तो अगर आप लोग उस टाइम तक नहीं सोते हैं तो क्लास कर सकते हैं, नहीं तो आप दूसरे दिन मॉर्निंग में आप क्लास कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो प्यारे बच्चों मेरा टाइम हो गया है, मुझे सिर्फ यहाँ पर आधे घंटे मिलते हैं आप लोगों को प्रैक्टिस session कराने के लिए। और अगर आप लोग मेरे से जुड़े रह करके और पढ़ना चाहते हैं तो आप सभी मुझे Unacademy लर्नर ऐप में भी फॉलो कर सकते हैं। इस टाइम पर रेलवे कैटेगरी में मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ और जहाँ पर डेली मेरा एक बजे और रात के नौ बजे फ्री live session चलता है। इसकी जो पीडीएफ है, जैसे सोलह क्वेश्चन मैंने कराए हैं, टोटल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस मैं आप लोग के लिए लेके आती हूँ, तो पीडीएफ में आप लोगों को मैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस दे दूँगी। और वहाँ पर अगर आपको कोई भी इशू होता है या फिर आपको लगता है कि मैम कोई चीज़ समझ नहीं आई है, तो आप क्ला, कल क्लास में बारह बजे मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास को हम इतना ही, ठीक है प्रियंका, आज की क्लास को हम इतना ही रखते हैं, ठीक है। समायरा, समीरा, सनाया <laughs> सभी आ चुके हैं, ठीक है। तो कल मैं बारह बजे आपको वाईफाई में फिर से मिलूंगी, लेकिन अगर आप मुझसे और मिलके पढ़ना चाहते हैं तो आप सभी मुझसे Unacademy एप्लीकेशन में और science सेवन यूट्यूब चैनल पर रात को आठ बजे मिल सकते हैं। बहुत शानदार session होता है, आप आइए, मतलब आपको ऐसा लगेगा कि मज़ा आ गया, ठीक है। चलिए, तो अपना ख्याल रखिए। पीडीएफ मैं पिन करा दूंगी, लेकिन तीन बजे के आसपास, क्योंकि अभी मेरी कंटिन्यू क्लासेज है इस वजह से। तो thank you so much, take care, bye bye, have a nice day.